Hello everyone, I hope you all are doing great. मैं हूं Aditi और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। गाइज, इस वीडियो में हम जो दो advanced english structures सीखेंगे वो हमको कुछ ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलना सिखा देंगे, जैसे कि मैं भला चंगा हूँ, तुम अगले हफ्ते तक भले चंगे हो जाओगे, इसे अपना ही समझो, मुझे अपना ही बेटा समझो। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले वाले स्ट्रक्चर से, जो कि है भले चंगे का। इसको इंग्लिश में बोलने के लिए अप एंड अबाउट इस फ्रेज का यूज किया जाता है, जिसका मतलब होता है भला चंगा, सेहतमंद या फिर स्वस्थ होना। रूल देखिए इसका, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, जैसे कि is, am, are, was, were. इसके बाद आता है अप एंड अबाउट और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं। सेंटेंस में बाय चांस कुछ बच जाते हैं तो। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखिए जिससे आपको इसका मीनिंग बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैं भला चंगा हूँ। I am up and about. I am up and about. यहाँ पर देखिए आई सब्जेक्ट है, एम हेल्पिंग वर्ब है क्योंकि प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है और जो सब्जेक्ट है वो आई है हमारा, और इसके बाद आ गया है up and about. Next example है, तुम अगले हफ्ते तक भले चंगे हो जाओगे। You will be up and about by next week. You will be up and about by next week. मुझे तुम्हें भला चंगा देखकर खुशी हुई। I am glad to see you up and about. I am glad to see you up and about. चिंता मत करो, वो जल्दी भला चंगा हो जाएगा। Don't worry, he will be up and about soon. Don't worry, he will be up and about soon. आजकल वो भला चंगा नहीं है। Nowadays he is not up and about. Nowadays he is not up and about. So guys, ये था आज का पहले वाला स्ट्रक्चर, जो कि मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया है। तो चलिए अब देखिए आज का सेकंड वाला स्ट्रक्चर, जिसके रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है कंसीडर, जिसका मतलब यहाँ पर है समझो से। इसके बाद नाउन या प्रोनाउन में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आता है और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो प्रोनाउन आता है, जैसे कि me, you, him, her, us, them. और इस नाउन या प्रोनाउन में उसको मेंशन किया जाता है जिसके बारे में हम अपने सेंटेंस में बात करते हैं कि इसको अपना ही समझो। इसके बाद your own आता है, जिसका मतलब होता है अपना ही, और लास्ट में आते हैं अदर वर्ड्स। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखिए जिससे आपको इसका मतलब भी अच्छे से समझ में आ जाए।
इसे अपना ही घर समझो। Consider it your own house. Consider it your own house. यहाँ पर देखिए सबसे पहले आया है कंसीडर रूल के अकॉर्डिंग, इसके बाद इट आया है, इसके बाद योर ओन आया है जिसका मतलब है अपना ही, और लास्ट में आ गया है हाउस, क्योंकि हमने अपने सेंटेंस में बोला है इसे अपना ही घर समझो। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, मुझे अपना ही बेटा समझो। Consider me your own son. Consider me your own son. इसे अपना ही समझो। Consider it your own. Consider it your own. हमें अपना ही परिवार समझो। Consider us your own family. Consider us your own family. इसे अपना ही मोबाइल समझो। Consider it your own mobile. Consider it your own mobile. मुझे अपनी ही बहन समझो। Consider me your own sister. Consider me your own sister. So guys, ये थे आज के दो बहुत ही यूजफुल advanced english structures जो कि मुझे उम्मीद है कि आपने अच्छे से सीख लिए हैं। तो अब आपकी स्क्रीन पर ये आपका होमवर्क है, इनको ट्रांसलेट कीजिए दोनों सेंटेंसेस को इंग्लिश में और कमेंट करके मुझे इनका आंसर ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।